हेलो स्टूडेंट्स आप सबका एक बर फिर से बहुत बहुत सौगत है आज के इस वीडियो लेक्चर में इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं बेसिक साइंस क्लास एट का इंसाइड दा एटम चाप्टर बेसिकली इसके हम कुछ important topics इस वीडियो में कवर करेंगे सो चलिए देर न करते हुए आज का lecture हम स्टार्ट करते है सो आप सब देख सकते हैं आपके screen के सामने आ चुका है हमारा पहला topic जो की है extra nuclear part तो देखे extra nuclear part होता क्या है तो आपके लिए यहाँ पे मैंने एक diagram ली है जिसकी मदद से हमें आपको यह topic थोड़ा बहुत समझाओंगा तो आप देख सकते हो यह क्या है एक atomic model है तो इसमें जो सबसे beach में यह जो part है यह हमारा nuclear reason है तो basically देखे होता क्या है कि आपने देखा होगा यह हमारा nuclear reason हो गया इसके जो दूसरा shell यह हमारा बनता है फिर उसके तीसरा shell यह हमारा बनता है तो basically होता क्या है यह जो nuclear वाला beach वाला reason है इसमें आपके neutrons प्लस protons दोनों मौझूद होते हैं protons जो होते हैं वो positive charge particles होते हैं और जो आपके neutrons होते हैं वो neutral होते हैं ओके students so basically क्या है यह आपका nuclear reason है और यहाँ पर आपके करी electrons जो होते हैं वो मौझूद होते हैं तो in between में यह जो आपका reason आ रहा है ना यह in between में यह आपका basically extra nuclear part है so आप सब इसकी definition भी परके थोड़ा बहुत idea ले सकते हैं the extra nuclear part in the atomic structure includes electrons revolving around the nucleus so basically यह दिखें nucleus है इसके इर्ध-गिर्ध revolve करता रहते हैं कौन electrons ठीक है and the empty space in between the nucleus and the electron तो होता क्या है यह जो electrons हैं यह revolve around करते रहते हैं इसके तो basically यह जो इसके बीच की empty space है ना खाली जगे आपको दिख रही है यह होती हमारा extra nuclear part इसको extra nuclear reason भी बोला जाता है okay students I hope आपको यह वाले topic बहुत अच्छे से समझ में आ चुका होगा चली अपने next topic के तरफ बढ़ते आगे so students चली अब अपने अगले topic के तरफ बढ़ते हैं जो कि है electrons electrons के बारे में सीखेंगे हम बहुत ही अच्छे से electron होते क्या है electron is a negatively charged subatomic particle तो जो electron है आपके यह एक negatively charged subatomic particle है तो basically जो electron होता है यह negative charge अपने पास रखता है यह negatively charged होते है ठीक है तो यह कौन से है negatively charged subatomic particle and it is denoted by the symbol e negative का sign इस symbol से आपको जब भी कहीं दिखा आप समझ जाना electrons की बात हो रही है each electron carries one unit of negative charge एक electron जो होता है उसके अंदर one मतलब negative का एक electron ऐसा होता है minus one electron तो देखिए यहाँ पर एक line कही गई है mass of an electron that means अगर बोला जाए कि भाई एक electron का mass कितना होगा एक electron का mass कितना होगा तो यह बराबर होगा अगर hydrogen को हम करीबन 1800 parts में distribute कर दे that means divide कर दे तो जो उससे हमें एक part मिलेगा ना वो उसके बराबर होगा किसके mass of one electron तो एक electron के mass जो होता है वो 1800 का एक हिस्सा hydrogen का उसके बराबर होता है focus friends I hope यह बात आपको clear हो गई होगी चलिए अब अपने आकरी point के तरफ पढ़ते है the number of electrons in the extra nuclear part तो basically यहाँ पर बोला है कि भाई यह जो beach का extra nuclear part है यह आपका nucleus है जिसको z sign से हम जानते है तो यह जो beach में extra nuclear part है इसमें कितने items मौजूद होंगे so basically इसमें number of electrons जितने भी होंगे न वो बराबर होंगे to the number of protons जो इसके अंदर number of protons मौजूद होंगे number of protons उसके बराबर होंगे number of electrons in the extra nuclear area तो यहाँ पर अगर मैं आपको यही बात short में समझा हूँ तो यह बोला गया है कि भाई यह जो nucleus के अंदर number of protons है will be equal to number of electrons जो इसके एक्स्रा nuclear पार्ट में खूम रहे होंगे I hope यह बात आपको बहुत अच्छे से clear हो चुकी होगी तो चलिए अब अपने next topic की तरफ आगे बढ़ते हैं okay students so students आज का हमारे last topic पे हम आ चुके हैं जिसमें बात की जाएगी distribution of electrons के बारे में तो आप यहाँ पे देख सकते हो हमने एक पूरे जो atomic अपना model है उसके shell त्यार कर लिये हैं तो देखिए यह आपका nucleus वाला part है इसके बाद यह जो पहला आपका shell बन रहा है इसको k नाम से जाना जाता है basically किस नाम से के नाम से उसके बाद आता है अगला L फिर आता है M और फिर आता है N तो यहाँ पे मैंने कुछ important points भी लिखे हैं जो आप भी note down कर सकते हैं इस वीडियो से तो इस पे भी एक बार go through कर लेते हैं तो यहाँ पे कह रहा है कि भाई बोर्स का जो atomic model है उसके according जो electrons है वो यह जो stable shells है ना आपके इसके इर्दगिर्द revolve करते रहते हैं घूमते रहते हैं इस shells have a definite energy अब यह जो shells होते हैं इसके अंदर क्या है definite एकदम fixed मातरा के energy होती है यह कह रहा है यह जो nucleus है इसके सबसे पास जो यह shell है ना यह वाला इसको हम जानते हैं किस नाम से इसको first shell बोला जाता है जो की जाना जाता है के नाम से ओके students the next shell is called the second shell यह जो अगला वाला है जिसको हम L बोल रहे हैं यह आपका second shell है a symbol N is used for the ordinal number of a shell तो ordinal number की बात की गई है तो normally यह 1, 2, 3, 4 इन की बात की गई है और उसके बाद इन्होंने यहाँ पर देखिए आपको बोल रखा है कि जो shells हैं हमारे first, second, third, four इनको हमने नाम दे रखा है मतलब basically English के alphabets दे रखे पहला वाला K नाम से जाना जाएगा दूसरा L से, तीसरा M से और last वाला N से corresponding to the ordinal numbers 1, 2, 3, 4 मतलब अगर numbering में इसको देखा जाए तो first वाले को first, shell, second, third, fourth इस तरीके से बताया जाएगा the maximum number of electrons a shell can contain is obtained by the formula यह तो basically यहाँ पर बोला है कि भाई यह जैसे K shell है ठीक है मैं यहाँ पर आपके लिए example ले लेता हूँ आपको समझा भी देता हूँ कि मान लिजीए K, L, M और N यह मैं एक छोटा सा चार्ट बना दे रहा हूँ आपके लिए जिससे हम क्या करेंगे number of electrons निकालेंगे कि एक एक shell में कितने number of electrons हो सकते हैं ठीक है तो यह column हमने symbols के लिए कर दिया यहाँ पर N लिख देते हैं इनकी value 1, 2, 3, 4 अब यहाँ पर लगा देते हम अपना वाला formula जो आपको पता यह formula क्या था यह वाला formula है हमारा 2 और N के उपर square तो basically क्या होगा 2 multiply होगा N क्या है? Valuation इनकी यह वाली इसका square करेंगे और बाद में 2 से multiply कर देंगे उसे तो देखें यहाँ solving कर लेते हैं और यह solve करने के बाद आपको last वाले जो box है इसमें मिल जाएगा number of electrons तो देखें formula के according यहाँ पर लगाएंगे तो यहाँ पर होगा भाई 2 into 1 का square यहाँ पर होजाएगा 2 into 2 का square यहाँ होजाएगा 2 into 3 का square और इधर होजाएगा 2 into 4 का square अब इसको आप जब solve कर लोगे तो आपको यहाँ पर आगे ना answer मिल जाएगा तो पहले वाले box में answer आजाएगा हमारा 2 दूसरी में आएगा 8 फिर आजाएगा 18 और अब आरा है 32 तो basically यहाँ पर हुआ क्या है जो last में यहाँ पर एक line कही है the maximum number of electrons a shell can contain is obtained by the formula तो यह बोल रहा है कि यह जो k वाला shell है इसमें maximum number of electrons कितने हो सकते हैं वो इस formula से हम निकाल सकते हैं तो यहाँ पर maximum हो सकते हैं 2 l shell की बात की जाए तो यहाँ पर 8 हो सकता है m की बात की जाए यहाँ 18 हो सकता है और n की बात की जाए 32 maximum number of electrons हो सकते हैं इस shell के अंदर as the magnitude of n increases अब दिखें यहाँ पर जो word ना magnitude इसका मतलब क्या होता है magnitude का मतलब होता है जैसे माल जी इस formula के में बात कर रहा हूँ तो इस formula में यह जो पहले valuation लिखे हैं ना numeric value वैसे वैसे क्या होगा the energy of an electron in that shell increases तो वैसे वैसे देखें इसकी energy भी increase होती जाएगी I hope यह topic आपको बहुत अच्छे से समझ में आ चुका होगा आज की वीडियो आपको कैसे लेगी यह बताना मत भूलिएगा आप और किस topic पे चाहते हैं आगे मैं वीडियो बनाओ वो comment section में आप बता सकते हैं सो आपसे जल्द मुलाकात होगी अपने next lecture में till then take care have a nice day